जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे M P B Ed M Ed B A B Ed B S C B Ed B P Ed M P Ed में अगर आपने एडमिशन लिया है, ठीक है, या दोस्तों आपने एडमिशन ले लिया है तो अब आपको आगे काम कर लेना है। एडमिशन लेने वाले सभी छात्र अब एक काम कर लो, वरना एडमिशन कैंसिल हो जाएगा। क्या आपको काम करना है वो मैं आपको बताऊंगा वीडियो के माध्यम से, तो वीडियो को पूरा देखना, तभी आपको चीज़ें समझ में आ पाएंगी, ठीक है, कि आपको क्या काम करना है क्या काम नहीं करना है, ठीक है। चलिए हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन के माध्यम से सारी चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे। जैसा कि मैंने इसका एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लिया। आप सभी को पता होगा कि first, second and third round यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं। साथ ही जो हमारा 4th Round है, जिसे हम Additional Round के नाम से भी जानते हैं, वो 30 जुलाई को यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब दोस्तों चाहे आपने 1st Round में एडमिशन लिया हो, सेकंड में लिया हो, थर्ड में लिया हो या 4th Round में आपने एडमिशन लिया है पाँच हज़ार रुपये सबमिट करके, ठीक है, या आपने 1st Round में सोलह हज़ार रुपये सबमिट की, सॉरी बत्तीस हज़ार सबमिट की होगी और सेकंड राउंड में आपने सोलह हज़ार रुपये सबमिट की होगी और 3rd Round में पाँच हज़ार या 4th Round में आपने पाँच हज़ार रुपये सबमिट की होगी, यानी कि एक्स वाई जेड आपने Fees सबमिट करके अपना एडमिशन कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। तो जैसे ही आपका एडमिशन कंप्लीट हो चुका है तो अब आपको एक काम करना होता है, जैसा कि 7 नंबर के पैरा में क्लियर मेंशन किया गया है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड एवं 4th Round में जो भी स्टूडेंट ऐसे हैं जो एडमिशन ले चुके हैं, ऐसे समस्त छात्रों को हेल्प सेंटर पर भौतिक रूप से यानी कि फिजिकल रूप से उपस्थित होकर अपने समस्त ओरिजि-, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट का पुनः सत्यापन करवाना होगा। साथ ही जो आपकी जो टीसी है वो आपको कॉलेज में जमा करनी होगी। आप सोचोगे कि आपने तो वेरिफिकेशन पहले करवा लिया है, जी हाँ बिल्कुल आपने वेरिफिकेशन पहले करवा लिया होगा, लेकिन जब एडमिशन हमारा कंप्लीट हो जाता है, जब हम अपनी Fees को सबमिट कर देते हैं, उसके बाद में फिर से हमें एक बार वेरिफिकेशन करवाना पड़ता है। ये वेरिफिकेशन कहाँ पर होता है? हमारे हेल्प सेंटर पर होता है, जहाँ पर हमारे डॉक्यूमेंट वेरीफाई हुए थे ना पहले रजिस्ट्रेशन एंड चॉइस फिलिंग करने के बाद में मेरिट लिस्ट में नाम आने से पहले, उसी सेंटर पर जाकर हमें डॉक्यूमेंट हमें फिर से एक बार वेरीफाई करवा लेने हैं। अगर आप वेरीफाई नहीं करवाओ, करवाओगे 31 जुलाई से पहले, 31 जुलाई से पहले, तो फिर आपका जो एडमिशन है वो कैंसिल भी हो सकता है। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ पर क्लियर मेंशन किया गया है। और साथ ही जो आपकी जो टीसी है उस टीसी को भी कॉलेज में जमा करना पड़ेगा। तो एक काम आप कर लेना, अन्यथा फिर आपको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। उम्मीद कर रहा हूँ सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। वीडियो को शेयर कर देना है। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।